अभिशेक बच्चन ने अपनी पहली फिल्म रिफ्यूजी जेपी दत्ता के साथ की थी जेपी के प्रती उनके मन में बहुत सम्मान है पिछलो दिनों जेपी दत्ता ने पल्طन नामक एक फिल्म बनाने की घोषणा की और हमेशा की तरह फिल्म की स्टार कास्ट में अभिशेक बच्छन का नाम भी शामिल था लेकिन कुछ दिनों बाद खबर आई कि पल्टन से अभिशेक अलग हो गए हैं उन्होंने याफ फिल्म करने से इंकार कर जेपी को जटका दे डाला इस बात का सही कारण अब सामने आया है सूत्रों के अनुसार जेपी की कभी कहाणी न पूछने वाले अभिशेक ने इस बार अपने रोल और कहाणी के बारे में तहकीकाट की जेपी को बुरा तो लगा लेकिन उन्होंने सब कुछ अभिशेक को बता दिया अभिशेक को लगा कि उनका रोल बहुत छोटा है करने को कुछ भी नहीं है अब जेपी दत्ता को मना करे तो कैसे करें घर पहुचे और डैडी के पास समस्या लेकर पहुच गए अमिताव बच्चन से उन्होंने कहा कि वे ये फिल्म नहीं करना चाहते हैं लेकिन जेपी दत्ता से बात करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं आखिरकार अमिताव बच्चन नहीं काम किया उन्हेंने जेपी दत्ता को सूचना दे दी कि अभिशेक या फिल्म नहीं कर रहे हैं जेबी दत्ता ने बिना समय गवाय अभिशेक की जगत दूसरे का लाकार को ले लिया